हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें दिलक खोले के हनुमान मंदिर भी है। भक्तों, खोले के हनुमान जी, लक्षमन, डुंगरी, दिल्ली बाईपास, जैपूर में इस्थित, सरवाधिक प्रसिद्ध हनुमान मंदिरों में से एक है। कहा जाता है कि कुछ सदियों पहले बाबा निर्मल दास ने उसी अस्थान पर हनुमान जी की साधना की थी। इस छेत्र को नरवर दास जी की खोल भी कहा जाता है। यह मंदिर प्राचीन दुर्ग शैली में बना है। सबसे खास बात यह है कि मंदिर के द्वार का मॉडल संगा नेरी गेट जैसा है। द्वार के दोनों ओर गोल बुर्ज, चोडी सडक, पेड़ पौधी की सजावट, मारक के बीचों बीच लाल पत्थरों से बनी छतरियां और बारादरियां देखते ही बनती है। भक्तों, खोले के मंदिर के इतिहास के बारे में कहा जाता है कि पहाडियों की खोह, बहते नालों और जंगली जानवरों के डर से इस निर्जन स्थान में 60 के दशक तक शहरवासी यहां का रुख नहीं करते थे। 1961 में पंडित राधेलाल चौबे नामक एक साहसी ब्रामण इस निर्जन स्थान पर आये तो उन्हें लेटे हुए हनुमान जी की विशाल मुर्ती मिली। पंडित राधेलाल चौबे तक्षन हनुमान जी की सेवा पूजा करनी आरंब कर दी और अंतिम समय तक ये जगह छोड़ कर वे कहीं नहीं गए। यहीं रहकर हनुमान जी की साधना आराधना करते रहे। 1961 में पंडित राधेलाल चौबे ने मंदिर के विकास के लिए नरवर आश्रम सेवा समिती की स्थापना की तथा अपनी निष्ठा, भक्ती और अथक परिश्रम से उन्हों ने इस निर्जन स्थान को सुरम में और दर्शनिय स्थल बना दिया। वैसे तो हमारा देश आस्थावादी लोगों से बढ़ा हुआ है पर लेकिन हनवान और वगवान राम के प्रती विसेश आस्था याके हिंदू बर्ग में रहती है। उसी आस्था के नाते दूर दूर से लोग इस मंदिर के दर्शन करने आते हैं जैनवान जी के दर्शन करने आते हैं। और बाबा के प्रती विशेस आस्ता है लोगों की विशेस स्रद्दा है बाबा का आशीरवाद जब मिलता है तो अटूट किरपा बाबा की स्रद्दा जुगों पे रहती है भक्तों, यह स्थान कभी बियाबान और निर्जन था, तब पहाडों की खोह का बरसाती पानी खोले के रूप में यहां बहता था, इसलिए मंदिर का नाम खोले के हनुमान जी पड़ गया भक्तों, खोले के हनुमान मंदिर के नाम से सूप्रसिद्ध यह मंदिर अनुपम और अप्रतिम है, लाल पत्थरों से बनी इसकी तीन मंजिला इमारत, पूरा नागर शैली ने बनी है, जो अपने शिल्प कला से आगंतुकों, दर्शकों, श्रद्धालूं और पर्याटकों क बहुत प्रभावित करती हैं, मंदिर के महराब, कंगूरे और बारा दरियां, जैपूर के ही प्राचिन शिल्प विधान को आगे बढ़ाती हुई प्रतीत होती हैं, खोले के हनुमान मंदिर का आंतरिक गर्बग्रिह और जगमोहन काफी बड़ा है, जिसमें पांच सौ शर धालू बैठ कर एक साथ पूजा पाठ कर सकते हैं,